नमस्कार, मैं हूं अल्फी और आप देख रहे हैं Tatkal News Live. ओडिशा के गंजम जिले में 25 वर्षीय एक युवक को कथित तौर पर अपनी पत्नी और 2 साल की बेटी के कमरे में जहरीला सांप छोड़कर उनकी हत्या करने के आरोप में गिरफ्तार किया गया है। एक पुलिस अधिकारी ने बृहस्पतिवार को बताया कि आरोपी ने कथित तौर पर एक सपेरे से सांप खरीदा था और उसे ये कहकर गुमराह किया कि वो सांप का इस्तेमाल धार्मिक उद्देश्यों के लिए करेगा। अधिकारी ने बताया कि पिछले महीने 6 अक्टूबर को वो एक प्लास्टिक के जार में कोबरा सांप लेकर आया और उसे कमरे में छोड़ दिया, जहां उसकी पत्नी और बेटी सोती थी। उन्होंने बताया कि अगली सुबह दोनों सांप काटने से मृत पाए गए, जबकि आरोपी पात्र दूसरे कमरे में सोया था।